हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का ATS CLASSES में। मैं उम्मीद करता हूँ सभी लोगों की प्रिपरेशन बहुत अच्छी तरीके से चल रही है और सही डायरेक्शन में चल रही है। अगर आप railway_JE की तैयारी कर रहे हो तो मुझे नहीं लगता है कि इससे अच्छी खबर आपके लिए कोई हो सकती है। देखो क्या होता था 2022 से पहले, जब ये नोटिफिकेशन नहीं आया था, नवंबर 2022 से पहले की बात कर रहा हूँ, तब क्या होता था कि जो railway_JE की जो पोस्ट होती है वो आपका सेवन पे कमीशन में लेवल सिक्स पे आता था और लेवल सिक्स में आपको एक बेसिक पे thirty five thousand four hundred मिलती थी। उसके बाद आप लेवल सेवन तक जाते थे, जिसको हम लोग सीनियर सेक्शन इंजीनियर बोलते थे। उसके बाद आपकी जो प्रमोशन है वो बंद है, मतलब कोई प्रमोशन नहीं लेवल सेवन के बाद। आप ज़िंदगी भर लेवल सेवन में ही रह के आपको नौकरी करना पड़ता था। आपका होता क्या था कि जब आप लेवल सेवन में जाते हो तो बयालीस सौ ग्रेड पे लेवल सिक्स में आता है, आप बयालीस सौ से लेवल सिक्स में जाते हो तो लेवल सेवन में छियालीस सौ हो जाता था, और छियालीस में आप जाते हो तो अप्रॉक्स फोर्टी फोर थाउजेंड के अप्रॉक्स आपकी बेसिक पे बेसिक हो जाती थी, ठीक है। और बेसिक में ही जो है उसमें डीए मिलती है, जैसे कि अभी बात करूँगा तो थर्टी एट परसेंट बेसिक का डीए चल रहा है और कुछ अलाउंसेस मिल के आपकी सैलरी मिलती थी। बट अभी ऐसा क्या हो गया है, जब से ये नोटिस निकला है भाई, जेई में जो तैयारी कर रहे हो बच्चे उनके लिए तो फिर बल्ले बल्ले है। और क्या बल्ले बल्ले वाली बात है, चलो देखते हैं। देखो सबसे पहली बात है कि जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो एसएससी, अगर बात करूँ मैं एसएससी की जो होती थी सीनियर सेक्शन इंजीनियर में, वो लोग क्या करते थे, लेवल सेवन में आते थे और लेवल सेवन के बाद वो लेवल सेवन में ही लाइफ टाइम रह जाते थे। अगर उनका कोई प्रमोशन नहीं होता था, उसमें होता उनका क्या था कि हर साल एक जुलाई में उनकी जो बेसिक पेमेंट होती थी लेवल सेवन के कॉरस्पॉन्डिंग जो अप्रॉक्स फोर्टी फोर थाउजेंड होती है, उसमें थ्री परसेंट की हर साल वृद्धि होती थी। अब लेवल सेवन से अगर उनको ऊपर जाना रहेगा तो उसके लिए उनको एक LDC limited departmental competitive exam दे के उनको मतलब ग्रेड बी जो होती है ऑफिसर के पोस्ट में जाता है, लेकिन उनका नॉर्मल कोई प्रमोशन नहीं था। तो अभी क्या हो गया है कि अगर आप एज ए जेई ज्वाइन करते हो तो आप लेवल सिक्स से लेवल सेवन भी जाओगे, एट भी जाओगे, नाइन भी जाओगे, मतलब आपकी प्रमोशन जो है अगर आप विदाउट कोई एलडीसी का एग्जाम दे रहे हो आप लेवल नाइन तक जा सकते हो। और लेवल नाइन तक जा सकते हो, ये बहुत बड़ी बात है, चौवन सौ ग्रेड पे तक चले जाओगे, समझ रहे हो। तो चलो ये मैं पूरा नोटिस आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से जो है ये चीज़ लागू होने वाला। बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप railway_JE की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि आपकी जो करियर ग्रोथ है इस फील्ड में कहाँ तक हो सकती है। चलो नोटिस को हम लोग डिस्कस करते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से।
देखिए ये आपका सेवेंथ पे कमीशन का मैट्रिक्स है, जिसमें जो पे मैट्रिक्स सेंट्रल गवर्नमेंट की जो सैलरी बनती है उसमें हर एक पोस्ट को लेवल वन से लेकर लेवल एटीन तक डिवाइड किया गया है। अगर मैं जेई की बात करूं तो वो लेवल सिक्स में उसकी नियुक्ति होती है। और लेवल सिक्स क्या होता है, देखो इसमें ग्रेड पे लिखा हुआ, ग्रेड पे जो है लेवल सिक्स का कितना बयालीस सौ है, जिसमें आपकी बेसिक जो है आय बनती है कितना Thirty five thousand four hundred. अब इसी में आपका जो है अभी बात करूँगा मैं मार्च 2023 की, तो अभी 38 परसेंट चल रहा है डीए, ठीक है। तो ये 38 परसेंट किसका, पैंतीस हज़ार चार सौ का, और उसको बाद और भी सारे अलाउंसेस मिलाओगे तो लगभग आपका सिक्सटी के के आसपास जो आपकी सैलरी बन जाती है। तो अब क्या होता था, जब आप स्टार्टिंग में जब आप जेई में पोस्ट में ज्वाइन करते हो तो लेवल सिक्स में आए हो, तो भाई आपकी बढ़ोतरी कैसे होगी? क्या होता था, लेवल सिक्स के बाद हो सकता है लेवल सेवन आप चार साल पाँच साल के बाद जाते हो, तो जेई के बाद आप बनते थे क्या, एसएससी बनते थे, ठीक है। जेई के बाद आप एसएससी बनते थे, लेवल सेवन तक आ जाते थे। उसके बाद लेवल सेवन के बाद जो है आपकी प्रो, प्रो, प्रमोशन जो होगी ही नहीं, मतलब आप एट नाइन टेन ये सब में प्रमोशन के तौर पे नहीं जा सकते हो। आप जाओगे कैसे, L D C E limited departmental competitive exam दे कर जो है ना आप सीधा लेवल आप नाइन में जा सकते हो, ठीक है। चौवन सौ ग्रेड पे, पे आप ग्रेड बी के जो ऑफिसर्स होते थे उस पर जा सकते थे। और जो आपका लेवल टेन होता है, देखो इसमें भी चौवन सौ ही ग्रेड पे है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, देखो तो यहाँ पर आपको चौवन सौ ग्रेड पे दिख रहा होगा। तो ये भी आपका ग्रुप ए का ऑफिसर कहलाते हैं, और लेवल नाइन भी चौवन सौ ग्रेड पे का है, ये भी आपका ऑफिसर ग्रेड बी का कहलाता है। जो आपका डिपार्टमेंटल एग्जाम जिसको हम लोग L D C E exam बोलते हैं, जब आप जे में पाँच साल का जॉब कर लोगे या जब आप एस एस सी रहते हो ना, तब आप एलिजिबल हो जाते हो उस एल डी सी एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। सपोज आप एल डी सी एग्ज़ाम नहीं दे रहे हो, आपसे नहीं निकल रहा, तो भाई आपका प्रमोशन कैसे होगा? तो जे ई तो सिक्स लेवल सिक्स में ज्वाइन कर लियो, उसके बाद लेवल सेवन आपका प्रमोशन मान लो चार साल पाँच साल में आप एस एस सी भी बन गए हो, ठीक है, लेकिन आप सेवन एट नाइन नाइन नहीं जा सकते हो। अब क्या होगा, देखो यहाँ पे दिख रहा होगा कि चौवालीस हज़ार नौ सौ जो है ये बेसिक बन गया लेवल सेवन का। अब आपका पेमेंट फिर कैसे बढ़ेगा, आपका पेमेंट किस तरीके से बढ़ेगा कि हर साल जो होती है एक जुलाई को आपकी पेमेंट में तीन परसेंट की जो है बढ़ोतरी लगेगी बेसिक में, ठीक है, इस बेसिक में। और ये जब तीन परसेंट बढ़ेगा तो, तो फिर आपका डीए जो मिल रही है, एच आर ए मिल रही है, तो फिर वो भी आपको धीरे धीरे बढ़ने लगेगा, मतलब आप लेवल सेवन पे ही रह जाओगे। और जो बंदा भाई सोचो एस एस सी में आएगा वो तो लेवल सेवन में आएगा, और लेवल सेवन के बाद उसको आगे प्रमोशन ही नहीं है, जब तक अगर वो एल डी सी का एग्जाम नहीं दे रहा है तो नॉर्मल वो एट नाइन टेन में जा ही नहीं सकता है। तो उसी को यहाँ पे इस प्रॉब्लम को जो है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने कम किया है, ताकि आप जो लेवल सिक्स से लेवल नाइन तक भी जा सकते हो, सेवन एट नाइन तक आपका प्रमोशन हो सकता है। तो चलिए उस नोटिस को आपको मैं दिखाता हूँ। अब ये देख सकते हो ये कब का नोट डेट का नोटिस है, सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस। मेरे भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। सब्जेक्ट देखो क्या है, upgradation of pay structure of certain cadres. Cadre का मतलब होता है एक ग्रुप, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, आप लेवल वन से लेकर लेवल नाइन तक चल जाओगे ना, तो अभी क्या क्या गया हम लोग समझने वाले हैं। जैसे हम लोग लेवल सिक्स तक जब जाते थे ना, लेवल सिक्स हो गया, लेवल सेवन हो गया, ठीक है, तो ये आपका ग्रुप सी में ही आता था, ठीक है। तो आप समझते हैं कि सर्टन कैडर का हमको अपग्रेडेशन करना, उसका पेमेंट का क्या करना भाई, देखो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने बोला है कि अपग्रेडिंग करना था pay structure of certain group C. Certain group C में तो भाई आपका बहुत सारे एम्प्लॉय आते हैं, टेक्नीशियन भी ग्रुप सी में आता है लेकिन वो लेवल टू में रहेगा, एएलपी भी आता है ग्रुप टी ग्रुप सी में तो वो लेवल टू में रहेगा, गार्ड जो होते हैं वो भी आपका ग्रुप सी का है लेकिन वो लेवल फाइव में रहेगा, बट स्टेशन मास्टर हो गया, जेई हो गया, ठीक है, ये सब सारे जो है ग्रुप सी में आते हैं, बट ये लेवल सिक्स का होता है। तो यहाँ पे लेवल सिक्स वाला जो केडर है ना भैया, तो उनका यहाँ पे अपग्रेडेशन करना है पे स्ट्रक्चर का, ठीक है। तो किस तरीके से करना है देखते हैं भाई, ठीक है। अब देखो क्यों किया गया है और कैसे होगा, इसको पहले हम लोग समझते हैं कि ये बोला गया है कि देखो अगर फर्स्ट पॉइंट ये बोलता है कि अपग्रेड करना है हमको लेवल सेवन, मान लीजिए कि अभी आप जे में ज्वाइन किए हो, ठीक है, और जे ई ज्वाइन करने के बाद आप एसएससी भी बन गए हो, कि हो सकता है पाँच साल लगे, डिपेंड करता है ये डिवीज़न पे कि किस डिवीज़न में एसएससी की कितनी सीटें खाली है। सपोज करो आप तीन साल में ही बन गए एसएससी, तो लेवल सेवन के बाद तो आगे आपका प्रमोशन ठप पड़ गया ना। लेकिन अब इस नोटिस में देखो अब क्या करने वाली है, जो अभी आपको मैंने दिखाया ये बारह ग्यारह वाला जो नोटिस दो हज़ार बाईस में क्या निकला है कि जितने भी सारे लेवल सेवन के जो कैंडिडेट रहेंगे, ठीक है, फिफ्टी परसेंट पोस्ट उनकी किसमें कर, कर दी जाएगी, लेवल एट में। आप और आप यहाँ पे देख सकते हो लेवल सेवन में चले जाओ चाहे लेवल एट में चले जाओ, आप ग्रुप से ही के कैंडिडेट मतलब एम्प्लॉय कहलाओगे, क्योंकि ए बी सी तीन ग्रुप आपको मैंने बोला कि बटा हुआ है। ग्रुप ए जो होती है यूपीएससी के जो एग्जाम होती है और एक आईईएस इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस उससे आते हैं, और ग्रुप बी का जो कैंडिडेट होते हैं वो एलडीसी एग्जाम होती है डिपार्टमेंटल का, क्योंकि थर्टी परसेंट जो होती है ग्रुप बी की पोस्ट आपकी डिपार्टमेंटल एग्जाम से ली जाती है, तो वहाँ से वो आती है। और अगर सी वाले को बात करो तो जो नॉर्मल आरआरबी जो अपनी एग्जाम करवाती है उससे भरी जाती है। तो मान लो आप अभी एसएससी हो तो आप ग्रुप सी में हो, आप यहाँ पर देख सकते हो एसएससी आप लेवल सेवन में थे, लेवल सेवन से आप लेवल एट चले गए हो, लेकिन आप ग्रुप सी में ही रह गए हो। आपका क्या चेंज हो गया, छियालीस सौ से आपका ग्रेड पे हो गया अड़तालीस सौ। और आपको मैंने बताया कि चाहे लेवल सिक्स रहे, सेवन रहे, एट रहे, नाइन रहे, तो हर एक लेवल का मान लो इसका बयालीस सौ ग्रेड पे था तो इसका बेसिक पेमेंट कितना देखे तो पैंतीस हज़ार चार सौ था, ठीक है। लेवल सेवन का बेसिक पेमेंट कितना देगा तो चौवालीस हज़ार नौ सौ। उस तरह से एट का नाइन का बेसिक पेमेंट इससे ज़्यादा रहेगा, समझ रहे हो। तो इसमें क्या कर दिया कि फिफ्टी परसेंट जो लेवल, मान लो कि सपोज अभी हंड्रेड एस एस सी है लेवल सेवन में है, ठीक है, कितने हैं अभी हंड्रेड कैंडिडेट जो है अभी मेरे एसएससी मेरे पास है, तो उन हंड्रेड में से फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट इसका कितना हो जाएगा भैया, पचास गो को हमको किस में भेज देना है, हमको भेज देना है लेवल एट में, बाकी पचास अभी एसएससी रह जाएंगे, इसी में रह जाएंगे। ये डिपेंड करता है किस पे, सीनियरिटी बेसिस पे डिपेंड करेगा। भाई मान लो कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट है जो स्टार्टिंग जो पचास गो है वो बहुत पहले से हैं और ये उनके नीचे बाद वाली ज्वाइनिंग है, तो स्टार्टिंग के पचास कैंडिडेट को उठाएंगे वो लोग और लेवल एट में कर देंगे, जो ऐसा पहले नहीं था। उसके बाद देखो फर्दर अपग्रेड क्या करना, फिफ्टी परसेंट पोस्ट जो लेवल एट की रहेगी उसको कर देना है लेवल नाइन में कर देना है। तो भाई लेवल एट में तो आप चले गए हो, ठीक है, और एट से नाइन जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, और non functional basis after four years of service, मतलब जब आप लेवल एट में जब आप पहुंच जाते हो उसके बाद जब लेवल एट में चार साल रह जाओगे तो ऑटोमेटिकली आप क्या कर जाओगे भाई कि आपकी जो लेवल है एट से आप सीधा लेवल नाइन चल जाओगे चार साल के बाद। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो एस, आपकी जो एसएससी जो थे या जो जेई थे भाई वो लेवल सेवन में आके अटक जाते थे, लेकिन अब वो लेवल एट में भी जा सकते हैं, लेवल नाइन भी जा, लेवल नाइन में भी जा सकते हैं, प्रमोशन के बेसिस पे जा सकते हैं, ठीक है। और और देखते हैं कि इसमें वही नोटिस लिखा हुआ था और यहाँ पे ये दिखाया गया था कि भाई कौन-कौन जा सकते हैं, ये यहाँ पर देख लो इसमें क्या लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट यार, ये तो खुशखबरी है आप लोगों के लिए। List of categories covered under upgradation, किसको किसको अपग्रेड करना, मतलब ग्रुप सी के कौन कौन से पोस्ट को, जैसे कि एसएससी, चाहे वो सिविल डिपार्टमेंट के इतने सारे हो गए हैं, ठीक है, या तो भाई इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के जो एसएससी रहेंगे उनके इतने ये सारी पोस्ट होगी, Mechanical डिपार्टमेंट के जो एसएससी रहेंगे उनके देखो ये सारी पोस्ट है। उसके बाद S N T signal and telecommunication जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले रहते हैं उनकी ये वाले एसएससी वाली जो पोस्ट रहेगी, स्टोर्स के ये वाली पोस्ट और ट्रैफिक कमर्शियल के लिए ये वाली पोस्ट, ठीक है। आप इसको स्क्रीनशॉट लेके पोस्ट को देख सकते हो। और पर्सनल मिनिस्ट्रियल के जो पोस्ट है ये सब सारे पोस्ट, मतलब इन सारे पोस्ट में जो है सारे जितने भी सारे रहेंगे आपके लेवल सेवन में, उन वो लेवल एट में भी जा सकते हैं और लेवल नाइन में भी जा सकते हैं। तो सोचो यार कितनी बेनिफिट वाली बात है। उसके बाद इसमें बोला गया है कि डेट ऑफ इफेक्ट ये कब से काउंट होगा, तो this upgradation will be effective from एक बारह दो हज़ार बाईस, मतलब एक बारह दो हज़ार बाईस से जो है ना ये अपग्रेडेशन जो है आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या बोला, while determining the fifty percent of the strength for benefit of granting the upgradation, sanction cadre strength on तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस will be taken into consideration. The benefit of upgradation will be restricted to the persons who are in service on the cut off date. मतलब कट ऑफ डेट क्या है, एक बारह दो हज़ार बाईस है, उस दिन जो सर्विस में रहेंगे भैया उनको थोड़ी डायरेक्ट भेज दिया जाएगा, ठीक है। जो तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस में जित-, जिनका मतलब जो एसएससी में रहे होंगे तो एज पर सीनियरिटी उनका फिफ्टी परसेंट जो है लेवल सेवन से लेवल एट में उठा के उनको रख दिया जाएगा। और अब ये जो लेवल एट में जाने का जो फेज़ है, अब देखो ये दो फेज़ क्या रखा है इन लोगों ने, दो फेज़ ये रखा कि आप लेवल सेवन से लेवल एट जा रहे हो तो कितने लोग कितने जा रहे हो, फिफ्टी फिफ्टी, मतलब फिफ्टी परसेंट जा रहे हो। मतलब कि अगर सौ एस एस सी है तो इसमें से पचास को एस एस सी ही रहेंगे, उनका डेजिग्नेशन चेंज नहीं होने वाला है और ग्रुप भी नहीं चेंज होने वाला। क्या चेंज हो जाएगा यहाँ से, लेवल चेंज हो जाने वाला। मतलब पचास को एस एस सी मेरा लेवल एट, जो पचास को एस एस सी रहेगा वो लेवल सेवन में रहेगा और पचास एस एस सी मेरा रहेगा लेवल एट में। उसके बाद फेज़ टू क्या बोल रहा है, देखो फेज़ टू बोल रहा भैया कि जब आप लेवल एट में जब आप चार साल रह लेते हो ना तो फिर उसके बाद चले जाते हो नाइन में। मतलब अगर सौ एस एस सी है, ठीक है, अगर एक सौ को एस एस सी है तो पचास को एसएससी रहेगा लेवल सेवन में, पच्चीस को रहेगा लेवल एट में और पच्चीस को रहेगा लेवल नाइन में। मतलब सोचो यार कि एसएससी ही है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर ही है, तो अगर ये प्रमोशन नहीं होता तो सब तो किस में रह जाते, सब लेवल सेवन में ही रह जाते हैं। लेकिन अब प्रमोशन का जो तरीका है उसको चेंज किया गया है, इसलिए आप अड़तालीस सौ और चौवन सौ ग्रेड पे में जा सकते हो, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको यहाँ पे चीज़ यहाँ पे ये समझना है कि इसमें क्या चेंज नहीं होने वाला है, तो there will be no change in the nomenclature और डेजिग्नेशन। मतलब आप एसएससी रह जाओगे, आपके डेजिग्नेशन में जो है कोई चेंज नहीं होने वाला है और आप ग्रुप सी के ही एम्प्लॉय रहोगे। मतलब ग्रुप सी के जो एम्प्लॉय रहेंगे वो सिक्स सेवन एट नाइन, ठीक है, जो प्रमोशन होके जो बन रहे हैं वो ग्रुप सी के ही एम्प्लॉय कहलाएंगे, बट उनकी जो डेजिग्नेशन भी सेम रहेगी। एसएससी वाला यहाँ पर भी आप एसएससी रहोगे, यहाँ पर भी आप एसएससी रहोगे, बट आपकी जो लेवल है उसमें आपको प्रमोशन कर दिया जाएगा। आप समझ सकते हैं लेवल सिक्स में रहते हो और नाइन तक जा सकते हो, तो ये जेई में आने का आपको बेनिफिट मिलेगा, बहुत बड़ी बेनिफिट है यार। मतलब इतना सुंदर इस प्रमोशन का जो तरीका गवर्नमेंट ने निकाला कि मत पूछो, क्योंकि जेई एक ऐसा पोस्ट है भाई, आपको सुपरविजन करना पड़ता है, आपके पास वर्कलोड बहुत ही ज़्यादा होता है, तो उनको यार थोड़ा सा सहूलियत तो गवर्नमेंट की तरफ से मिलना ही चाहिए था। आई होप आपको इससे तो क्लियर हो गया होगा कि भाई आपकी प्रमोशन जो है किस तरीके से सिक्स से आप नाइन जा सकते हो। बट फिर भी अगर कोई डाउट रहेगा तो भैया कमेंट सेक्शन आपके लिए, वहाँ पे आकर कमेंट करना। और इसके बाद में फर्दर जो अभी आपकी चौबीस फरवरी दो हज़ार तेईस में एक नोटिस निकला था आपका, आ, क्या बोलते हैं उसका, Indian railway supervisor technical association, ये जो आपकी एक यूनियन थी, उन्होंने फिर से अपना एक प्रस्ताव रखा कि ठीक है, आपने तो बोला कि इस तरीके से मान के चलिए आपने डिफाइन कर दिया, लेकिन अगर मान लो कोई ग्रुप बी में अगर पोस्ट का प्रमोशन तरीके से किस तरीके से जा सकते हैं ये सारे लेवल, तो वो उस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, एक एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ। तो मेरा पर्पस ये था कि आपको ये समझ में आ जाए कि जो आप अगर लेवल सिक्स में ज्वाइन कर रहे हो तो लेवल नाइन में किस तरीके से जाओगे और लेवल नाइन में कैसे जाओगे। सिक्स से तो सेवन आपका नॉर्मल जो एक टाइम ड्यूरेशन का प्रमोशन रहेगा, ठीक है। उसके बाद जो सेवन मान लो यहाँ पे एसएससी अगर आप बन जाते हो किसी भी डिपार्टमेंट में, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, जैसा भी आपने देखा इलेक्ट्रॉनिक्स, तो यहाँ से पचास गो कैंडिडेट फिर बन जाएंगे आपके लेवल एट में और पचास गो रह जाएंगे इसमें, फिर ये पचास गो से पच्चीस गो रह जाएंगे इसमें और पच्चीस गो चले जाएंगे इसमें। मतलब लेवल और एट और नाइन के जो कैंडिडेट रहेंगे वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़ सकता है। समझ में आ गया आपको? आई होप ये प्रमोशन का जो तरीका है आपको समझ में आ गया होगा इंडियन रेलवे में जो लेवल सिक्स के कैंडिडेट जो जेई ज्वाइन करने वाले उनका किस तरीके से रहने वाला। चलो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में गाइज। सो बहुत बहुत भाई मेरे अगर आप इस चैनल में आपको लगता है कि नहीं कुछ बेनिफिट हो रहा तो भाई आपको भी पता मेरा मोटिवेशन क्या हो सकता है, यही हो सकता है। एंड ये और ज़्यादा अगर कर सकते हो तो ये मेहरबानी हो जाएगी आपकी मेरे तरफ, मतलब मेरे लिए। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। So guys thanks for watching this video.